हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। तो क्लास टेंथ के लिए 7 day Target आप लोगों का चल रहा था। 7 दिनों के अंदर आप लोगों को टारगेट पूरा करने के लिए दिया जा रहा था, एक तरह का टास्क है, ठीक है। और इसका एपिसोड 1 हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था, काफ़ी अच्छे से आप लोगों ने तैयारी भी की थी। इसी के लिए हम लोगों ने दूसरा एपिसोड लेकर आए हैं, इसका एपिसोड 2। इसमें भी आप लोगों को 7 day Target दिया जा रहा है। 7 दिनों के अंदर बस इतना सा काम आप लोगों को करना है, बिल्कुल छोटा टारगेट दिया जाता है जिसको आप अचीव कर पाओ। देखो, टारगेट वो है जिसको आप कर पाओ, ऐसा टारगेट दे देंगे जिसको आप नहीं कर पाओ तो फिर वो बेकार हो जाता है, ठीक है। तो आप लोगों के लिए मैंने एक छोटा सा टारगेट दिया है, छोटा सा टास्क दिया है जिसको आप लोग 7 डेज में कंप्लीट करोगे। और ऐसा नहीं है कि इसको हम पढ़ाएंगे नहीं, जो टारगेट है इसको हम पढ़ाएंगे भी। ये सारा नोट्स कहाँ पे मिलेगा आप लोगों को, तो टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। सिर्फ आप टेलीग्राम पे आप सिर्फ सर्च करना JACPUR Jacpur, जैसे ही सर्च करोगे वहां पर आपको एक चैनल दिखेगा, सेम लोगो वाला जो हमारा यूट्यूब का लोगो है वो उसको दिख जाएगा। वहां पर आपको देखना है कि जिसका वन के से ज्यादा सब्सक्राइबर होगा टेलीग्राम पे, उसी चैनल को आप ज्वाइन करना। बाकी का फेक चैनल भी वहां पे चल रहा है तो उसको आप लोगों को ज्वाइन नहीं करना है, ठीक है। तो वन के से जिसका ज़्यादा सब्सक्राइबर होगा उसको आप लोग ज्वाइन कर लेना। उसके बाद आप लोग को मैं बताता हूँ कि आप लोगों को क्या-क्या पढ़ना है। वहां पर आपको सारा आपको नोट्स मिल जाएगा, आप लोग सिंपल ही घर बैठे तैयारी कर सकते हो। और साथ ही साथ उसी से रिलेटेड शाम को जो आपका लाइव क्लासेस होता है उसी से रिलेटेड आप लोगों को वहां पे पढ़ाई भी कराई जाएगी, जो आपको एक सप्ताह में तैयारी करना है। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का ऑल क्वेश्चन आपको देखना होगा। जितने भी क्वेश्चन है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सभी को देखना होगा। वैसे ये क्वेश्चन, ये जो है आपका यूक्लिड विभाजन आज तक ऐसे कोई एग्जाम में देखा नहीं गया है, ठीक है। फाइनल एग्जाम की बात कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आपको पढ़ना है। अभी आपके पास काफी समय है तो आप एक बार जरूर पढ़ लो, ठीक है। एक बार पढ़ा हुआ रहेगा तो आप लोग उसको कभी भूलोगे नहीं, ठीक है। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका में जितने भी सवाल हैं सभी को बनाना है। सभी सवाल का जो है नोट्स आपको, solution आपको टेलीग्राम पे डाल दिया जाएगा, तो वहां आप लोग जरूर चले जाना, टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। उसके बाद आपको कुछ प्रमेय है, ठीक है। इन प्रमेय को आप लोगों को याद करना है। जिस तरह से आप लोग क्वेश्चन आंसर को याद करते हो उसी प्रकार से आपको प्रमेय को याद करना होगा। प्रमेय क्या क्या है, सिद्ध करें कि रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या है। अगर आप इसको याद कर लोगे ना, बस इसका एक एक लाइन समझ लो, समझ समझ कर याद करना होगा, रटना होगा, ठीक है। ये प्रमेय है, इसका ऑल लाइंस जितने भी होते हैं, ऑल भाषा जितनी भी होती है इसकी, सभी को आपको रटना होगा, प्रैक्टिस करना होगा, जैसे आप क्वेश्चन आंसर याद करते हो। उसके बाद है सिद्ध करें रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या, ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यानी कि आज के वीडियो में हमने जितने भी लिया है पर, अपरिमेय संख्या को सिद्ध करने वाली सभी सवाल मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर मान के चलो यहाँ पे रूट सेवन आ जाएगा तो क्या नहीं बनेगा, सिर्फ आपका नंबर्स चेंज होगा, बाकी जितना भी डाटा आप रटे होगे ना वो जरा सा भी चेंज नहीं होगा। जहां जहां रूट थ्री होगा वहां वहां रूट सेवन लगा देना है बस, समझ रहे हो।
उसी प्रकार से रूट फाइव भी हो गया। उसी प्रकार से मतलब आप सिर्फ एक याद करोगे, देखना इसको लेने का मेरा मकसद था कि अगर आप रूट थ्री को याद करते हो तो ऑटोमेटिक आपको रूट फाइव वाला याद हो जाएगा, ठीक है। बनाने का तरीका बिल्कुल सेम होगा, आप देख लेना, नोट्स में देख लेना, कहीं पर भी चेंजिंग नहीं होगा। उसके बाद अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर चार की बात करें तो दर्शाइए कि थ्री रूट टू एक अपरिमेय संख्या, जब इसके इसके थ्योरी को आप याद करोगे ना तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे यहाँ पे चेंज हो जाएगा फाइव रूट टू हो जाएगा, सिक्स रूट थ्री हो जाएगा, इस तरह से अगर कोई नंबर्स आ जाता है तो आप याद रखना सिर्फ ये नंबर्स चेंज होगा, बाकी सारा का सारा उसका डिटेल्स वही रहने वाला है। तो आप लोग एक को याद करोगे तो उसके साथ साथ सभी याद हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको एक इस टाइप को भी याद कर लेना है, दर्शाइए कि फाइव माइनस रूट थ्री के अपरिमेय संख्या है, तो इसको भी आप लोग याद कर लेना। याद करने के बाद होगा क्या कि आप लोग इसको भूलोगे, ध्यान से सुनना, जैसे ही आप इसको याद करोगे तो आप लोग इसको भूलने लगोगे, और भूलना जो होता है ना वह इंसान की प्रवृत्ति है। अगर आप इंसान हैं तो आप भूलोगे ही, डरना नहीं है इससे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप भूल रहे हो तो आप बहुत ही लोअर स्टूडेंट हो या फिर आप बहुत कमजोर हो, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। आप भूल रहे हो यानी आप इंसान हो, और वाकई में आप इंसान हो तो आप भूलोगे ही, ठीक है। तो उसके लिए होता क्या है कि जैसे आप इसको याद कर लिए हो ना, तो इसको उसी दिन जिस दिन याद किए हो कम से कम उस दिन इसको पांच बार लिख लेना है। कितनी बार? पांच बार लिख लो बिना देखे, ठीक है। हर एक सवाल को पांच बार बिना देखे लिखो, उसके बाद नेक्स्ट दिन चार बार लिखो, उसके बाद तीन बार लिखो, उसके बाद दो बार लिखो, उसके बाद एक बार लिखो। बात समझ गए? यानी आपको प्रैक्टिस करना है, प्रैक्टिस इज परफेक्ट होगा, ठीक है। तो सभी सवालों को आप देखिए, ज़्यादा सवाल हमने नहीं दिया है, पांच सवाल। आप बोलोगे सर इतना कम सवाल है, सवाल कम है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप पढ़ाई ऐसा करो ना कि बार बार पढ़ना ना पड़े, ठीक है। एक बार पढ़ो और अच्छे से पढ़ो। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा कि गणित में आप लोगों को क्या क्या कवर करना है। तो मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.